जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें इस वक्त की बड़ी अपडेट sidhu moosewala की हवेली से सीधा सामने आ रही है। sidhu moosewala जी के पुनर्जन्म को लेकर खबर सामने आई है। जिस चीज का फैंस को इंतजार था पिछले ढाई साल से sidhu moosewala जी की हत्या के बाद ठीक वही होने जा रहा है। सबकी इच्छाएं, सबके सपने, सबके विशेष जो हैं sidhu moosewala जी की माता charan kaur जी के पास पहुंची और आज जो चीज हुआ है हवेली में उसे सुनकर आपको बेहद खुशी होने वाली है। चलिए आपको डिटेल में बताते हैं। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब दोस्तों bollywood ki deewani चैनल को, साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑल पे भी जरूर प्रेस कीजिएगा। आप तो जानते ही हैं दोस्तों कि सिद्धू की माता charan kaur जी पिछले आठ महीने से जो है प्रेग्नेंट हैं और इस बात की भनक किसी को लगने भी नहीं दी। कुछ सिक्योरिटी रीजंस थे, जैसे कि गोल्डी और लॉरेंस लगातार उनके पीछे पड़े हुए हैं। वो अपने बेटे सिद्धू, अपने श्रवण पुत्र के लिए लगातार जस्टिस की आवाज उठाते हैं, जिसमें Lawrence Bishnoi को सजा दिलाने की बात करते रहते हैं। तो इसीलिए जो है लॉरेंस और गोल्डी के फोन या ईमेल व्हाट्सएप के जरिए मैसेज जो है धमकी भरे आते रहते हैं उनके पास हवेली पर। इसीलिए सिक्योरिटी रीजन की वजह से जो है इस बात को छुपा कर रखना पड़ा। लेकिन एंड टाइम पर जब डिलीवरी के एक महीने रह गए दोस्तों, तब जो है सिद्धू की माता charan kaur जी की सारी बातें खबर जो है लीक हो गई और लीक किया परिवार के मेंबर ने। पहले भी जब sidhu moosewala जी की हत्या हुई थी दोस्तों, तो परिवार के मेंबर के द्वारा ही खबर लीक की गई थी। पहले सिक्योरिटी हटाई गई sidhu moosewala जी की और उसके बाद जो है सिक्योरिटी की खबर घर के परिवार के ही कुछ सदस्य थे जिन्होंने लीक की और जानकारी भी जो थी sidhu moosewala जी की हत्या करवाने को लेकर एक एक रिपोर्ट, एक जानकारी जो थी देते गए। और जब sidhu moosewala जी थार में निकले तो उसकी भी जानकारी जो है परिवार वाले में किसी सदस्य ने जो सारी बातें, सारी निगरानी जो था रखता था sidhu moosewala जी पर सीसीटीवी कैमरे के जरिए और Lawrence Bishnoi से मिला हुआ था। sidhu moosewala जी के परिवार के किसी मेंबर, कोई मेंबर जो जिनका नाम जो है सिद्धू के पिता ने भी कई बार लिया है, एक तो पड़ोसी ही था उनका जो जिनके घर सीसीटीवी लगी हुई थी और उसी सीसीटीवी के जरिए जो थे आने जाने सारी चीजों का ध्यान रखता था वो और लॉरेंस को, गोल्डी को खबर रखता रहता था और sidhu moosewala जी की जो है उनतीस मई दो हज़ार बाईस की हत्या करवा दी। अब इसी प्रकार से जो है सिद्धू की माता charan kaur जी प्रेग्नेंट थी। प्रेगनेंसी की खबर इसी सिक्योरिटी रीजन की वजह से वो नहीं बता रही थी, ना पिता बलकौर सिंह जी बता रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं खिचड़ी जरूर पक रही थी। लोगों को पता था कि कुछ ना कुछ तो चल रहा है। जो सिद्धू की माता हर फैंस से मिलती थी हवेली पर, मिलना जुलना बंद कर रखा था पिछले आठ महीने से, छह महीने से किसी से नहीं मिल रही थी, ना बात कर रही थी, ना सामने आ रही थी, ना स्पीच दे रही थी। तो लोगों ने जो था अंदाजा लगाना शुरू कर दिया कि सिद्धू की माता charan kaur जी प्रेग्नेंट है और छोटे सिद्धू आने वाले हैं, सिद्धू का पुनर्जन्म होने वाला है और कईयों के लिए शॉकिंग भी हुआ। वेल, हमने हमें सब ये खबर पता मालूम हुआ तो हम तो शॉक नहीं बल्कि हम तो खुश हुए हैं, सिद्धू के फैंस भी काफी खुश हुए। अब आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कुछ मेम्स हैं जो कि ट्विटर पर कुछ लोग हैं जो सिद्धू जी को नहीं पसंद करते हैं, शायद वो मेम्स बना रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं सिद्धू की माता charan kaur जी की प्रेगनेंसी की, जो आप स्क्रीनशॉट देख रहे हैं।
इसे लेकर जो है ऑब्जेक्शन जता रहे हैं सिद्धू फैन। और इस तरह के मीम्स जो बन रहे हैं सोशल मीडिया पर सिद्धू की माता Charan Kaur जी की प्रेगनेंसी को लेकर, वो अपने आप में शर्मनीय है कहीं ना कहीं। और इसके, इसे लेकर जो है आपको बता दें, sidhu moosewala के परिवार के तरफ से, सिद्धू के पेरेंट्स की तरफ से जो है एक वीडियो जारी किया कि जिसमें साफ तौर पे ये बताया गया, ये कहा गया कि हमारे परिवार वालों ने ही पहले सिद्धू को निगल लिया था, किसी सदस्य ने जो है उसकी खबर लीक की, जानकारी साझा की और अब हमारे जो है परिवार की एक और जानकारी साझा हुई है जिससे हम बहुत ज्यादा नाराज हैं। सिद्धू की माता और पिता दोनों ही सरप्राइज देना चाहते थे सिद्धू फैंस को। जब sidhu moosewala जिस दुनिया में आ जाते, चाहे लड़का होता चाहे लड़की होती, जो भी होता, हवेली के अंदर किलकारी गूंजती, छोटा नन्हा बालक आता, तो सिद्धू की माता और पिता दोनों ही खुद जानकारी देना चाहते थे सिद्धू के फैंस के आगे आकर स्पीच के जरिए, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। उनकी प्रेगनेंसी की न्यूज पहले ही लीक कर दी गई। और अब आपको बता दें, sidhu moosewala जी की जब माता चरण, Charan Kaur जी की प्रेगनेंसी की खबर जब लीक हो ही गई है, तो ऐसे में आपको ये भी बता दें कि आईवीएफ के द्वारा सिद्धू की माता Charan Kaur जी जो है प्रेग्नेंट हुई थी, इंडिया से नहीं बल्कि विदेश से हुई थी। सारी जानकारी प्राप्त करने के बाद ही सिद्धू की माता Charan Kaur जी ने ये फैसला लिया था और खुशी-खुशी ये फैसला नहीं, जब मजबूरन उन्हें लेना पड़ा था। लेकिन आपको बता दें, एक खबर जो है वो सामने आई है, इस पर कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन खबर जो है सामने आई है। खबर ये आई है कि sidhu moosewala जी की हवेली में जो किलकारी गूंजने वाली है वो लड़का ही होने वाला है। इस तरह की खबर जो है सामने आई है, कंफर्म नहीं किया अभी सिद्धू की माता Charan Kaur जी ने कुछ। लेकिन अब ये जरूर कह सकते हैं कि सिद्धू की माता Charan Kaur जी और पिता बलकौर सिंह जी के बुढ़ापे का सहारा जो है इस दुनिया में आने वाला है या आने वाली है, जो भी है, लेकिन फैंस जो है 90% यही उम्मीद लगाए बैठे हैं कि छोटा सिद्धू आएगा और हवेली में जो है किलकारियां गूंजेंगी, खुशियां लौटेंगी, सुनी हवेली जो है एक बार फिर से वहां खुशियां आएंगी और sidhu moosewala जी का जो बदला रह गया है वो पूरा होगा। जो उनकी हत्या की उनको जस्टिस नहीं मिला है अब तक, वो छोटा सिद्धू जो है बदला लेने वाला। अभी से ही नाम भी डिसाइड कर लिया, अभी से ही विचार भी करने लगे हैं। सिद्धू के फैंस कहीं ना कहीं खुश हैं और आपको बता दें खुशियां मना रहे हैं, कहीं लंगर करवा कर तो कहीं लड्डू बंटवा कर, कहीं मिठाइयां बंटवा कर, तो कहीं गरीबों में कंबल बंटवा कर। सिद्धू के फैंस बहुत ज्यादा जो है sidhu moosewala जी से प्यार करते हैं। अब जो छोटा नन्हा बालक आने वाला है, बालिका आने वाली है, उसे से भी सिद्धू के फैंस बहुत ज्यादा मोहब्बत और अपना प्यार, अपना ब्लेसिंग्स देने वाले हैं। वेल, ब्लेसिंग्स की बात करो तो अभी से ही अपना आशीर्वाद भेज रहे हैं ताकि सिद्धू की माता जो है सही सलामत स्वस्थ रहें और अच्छे से जो है उनकी डिलीवरी हो। अपनी प्रार्थनाएं, अपना प्रे जो है भेज रहे हैं हवेली तक। पहले आप कितने खुश हैं sidhu moosewala जी की माता Charan Kaur जी की प्रेगनेंसी को लेकर, आने वाले बच्चे को लेकर, जो भी आपकी राय है जरूर कमेंट कीजिएगा। आपको क्या लगता है लड़का होना चाहिए या लड़की, जो भी आपकी राय है जरूर लिखिएगा। नाम क्या सजेस्ट करेंगे आप, वो भी आप सजेस्ट कर सकते हैं कमेंट सेक्शन के जरिए। और hashtag justice for sidhu moosewala अब तक नहीं लिखा है तो जरूर लिखिएगा। बहुत जल्द हवेली में आपको किलकारियां गूंजती हुई नजर आएंगी। मूसा पिंड के अंदर जो है फिर से एक नन्हा बालक आएगा जो पूरा मूसा पिंड को रोशन करेगा।